गुरुपावार्था कारियक्रमुमुनको स्वागतं। नेटी ध्यानां समों। चिन्ता केर आयन में करकू चिन्ती इंचु छून नाड़ुगनका मिचंत याथतू आयन में आवेड़ी। CAST YOUR BURDEN ON THE LORD, BECAUSE HE CARES FOR YOU. नीभारम यहो वामीदा मोपमो सोधरा नीभारम यहो वामीदा मोपमो सोधरी नीभारम यहो वामीदा मोपमो सोधरा नीभारम यहो वामीदा मोपमो सोधरी नीभारम यहो वामीदा मोपमो सोधरा the burden on the Lord because he cares for you उन्नद देवन उन्न उड निरुका उल्लमे कलंगादे उन्नद देवन उन्न उड निरुका उल्लमे कलंगादे अवर नल्लवरे इन्रूं वल्लवरे नन्मैगल कोरयादे उन्नद देवन उन्न उड निरुका उल्लमे कलंगादे आवत्तिले रंद उन्नई परिश्णुद्धमा केडवार आवत्तिले रंद उन्नई परिश्णुद्धमा केडवार ताल्मयल केड़ंद उन्नई थम्दयवाल नी केडवार ताल्मयल केड़ंद उन्नई थम्दयवाल नी केडवार उन्नद देवन उन्नुड निरुका उल्लमे कलंगादे अन्ना अलिल्थम्पादं अमन्द अन्ना अलिल्जबंकेटा अन्ना अलिल्थम्पादं अमन्द अन्ना अलिल्जबंकेटा अनाधयाईτα विता अन्द आगारीं कुरैती उर्थर अन्न आगारीं कुरैती उर्थर उन्नद देवन उन्नोड निरुका, उल्लमे कलंगादे। एसुवन मुन नडंदाल, नी ओड़ानै कलंदेडला, विस्वासम उनकिरुंदाल, अंद एरुकोवैं तगर्तिडला, उन्नद देवन उन्नोड निरुका, उल्लमे कलंगादे। अवर नल्लवरे, एन्रुम् वल्लवरे, नन्मैकल कोरयादे। उन्नद देवन उन्नोड निरुका, उल्लमे कलंगादे। बर्डन, भारमो, चिंता, आयना मी करकू, चिंती इंचेच्चू, नडगनुका, विचंत यावत्तू, आयना मीदा, वेयुडी, because He cares for you, cast all your burden on the Lord. यन्नी तलचिना, येदि अडिगिना, जरिगे दिनी चित्तमे, प्रभुवा, जरिगे दिनी चित्तमे, नी वाकुकै वेचे उंटिनी, ना प्राधना लकिंचूमा, प्रभुवा, ना प्राधना लकिंचूमा, नी तोडुलेका, नी प्रेमलेका, इललो नये प्राणी निलुलेदू, अडवि पूले, नी प्रेमपोंधगा, ना प्राधना लकिंचूमा, प्रभुवा, ना प्राधना लकिंचूमा, यनितलचिना येदि अडिगिना जरिगे दिनी चित्तमे प्रभुवा जरिगे दिनी चित्तमे ना इन्टि दीपम नीवे अनितलिसे ना प्रदयम नीको रकै पदिल परचिते आरि पोई ना वेलगु दीपम वेलिगे दिन्चमो नी प्रेमतो प्रभुवा वेलिगे दिन्चमो नी प्रेमतो एन्नी तलचिना येदि अडिगिना जरिगे दिनी चित्तमे प्रभुवा जरिगे दिनी चित्तमे आपदलू नन्नू वेन्नन्टि उन्ना ना कापरि नीवै नन्नादु कोंटि वी लोकम अन्तयू नन्नो विडचिना नीन उन्डि वेरुचे यवू प्रभुवा आने नुंडि वेरुचे यवू येन्नी तलचिना येदि अडिगिना जरिगे दिनी चित्तमे प्रभुवा जरिगे दिनी चित्तमे नास्तिति गमनिंची नन्नू प्रेमिंची कलु अरिलो ना कुरकै यागमै तिवा नीदु यागमे ना मोक्षमार्गमो नीयंदे नित्यजीवमो प्रभुवा नीयंदे नित्यजीवमो यनितलचिनो येदि अडिगिनो जरिगे दिनी चित्तमे प्रभुवा जरिगे दिनी चित्तमे नीवाकु कई वेचि उन्टिने ना प्रार्धनालकिंचुमा प्रभुवा ना प्रार्धनालकिंचुमा चिंता भारमो बर्दन आयना मी करकु चिंती इंचुच्चुमा ना डुगनका मिचिंता यावत्तु आयनमिदा वेयुडी because he cares for you cast all burden on the Lord नेनु विल्ले मार्गमो ना ये सुके तिल्ली उनु नेनु विल्ले मार्गमो ना ये सुके तिल्ली उनु hallelujah, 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 amen hallelujah, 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 amen जलमूललो पडि विल्लिना अविनामीद पारवू अगनेलो नेनु नडचिना ज्वाललो ननु काल्च जालवू hallelujah, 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 amen hallelujah, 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 amen विस्वासयात्रसागुचु पयनिंचु समयानना प्रभो सातानु सुडिगालिरे पगा नादरिचेरिनिलचावाना प्रभो hallelujah, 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 amen hallelujah, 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 amen नेनो विल्ले मार्गमो नाए सुके तेल्ली उनु hallelujah, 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 amen जलमूललो पडि विल्लिना अविनामीद पारवो अगनीलो नेनो नडचिना ज्वाललो ममुकाच जालवो hallelujah, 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 amen hallelujah, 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 amen चिन्ता बर्डन आयना मी करकू चिन्ती इंच चुँ नाड़गनका मी चिन्ता यावत्तू आयना मी दा वेयुडी because He cares for you, cast all your burden on the Lord. नी तल्लिय इनगानी निरुमरचुने आप्रेम मूर्ति निन्नु मर्वजालुना संदेह मेला संसयम देला संदेह मेला संसयम देला प्रभुये सुगायमुलनु परिकिन्च चुडु गाया ललोनी उरेलु ताकिन्च चुडु प्रभुये सुगायमुलनु परिकिन्च चुडु गाया ललोनी उरेलु ताकिन्च चुडु संदेह मेला संसयम देला संदेह मेला संसयम देला आमुन्लमकुतमो नीकैन्धरिंचने नीपापसिक्षनो येसुम्भरिंचने आमुन्लमकुतमो नीकैन्धरिंचने नीपापसिक्षनो येसुम्भरिंचने प्रवहिंचरक्त धारा नीको समे, कड़ुगोरहिं सनुन्दे नीको समे, प्रवहिंचरक्त धारा नीको समे, कड़ुगोरहिं सनुन्दे नीको समे, संदेह मेला समसयम देला, संदेह मेला समसयम देला, एन्दा कये सुनि नीवो, एरुगनंदु, एंदा कहर्दयम बयटानिलुवमंदु, यंदाक येसु निनीवु यरुगनन्दु यंदाक हृदयमु बयता निलो मन्दु प्रभु येसु प्रेमनीकु लोकु आयना प्रभु येसु सिलु असु वार्ता चुलकनायना प्रभु येसु प्रेमनीकु लोकनायना प्रभु येसु सिलु असु वार्ता लोकु आयना संदेह मेला संसयम देला संदेह मेला संसयम देला प्रभु येसु गायमुलनू परिकिंच छोडू गायाललो नीवरेलू ताकिंच छोडू प्रभु येसु गायमुलनू परिकिंच छोडू गायाललो नीवरेलू ताकिंच छोडू लोकानयवरु नीकै मरणिंचरू नीपापशिक्षभरीम्पा सहीम्परू लोकानयवरु नीकै मरणिंचरू नीपापसिक्षभरीम्पा सहीम्परू नी तल्लियाइनगानी निनुमरचुने आप्रेममूर्तिनिनुमरुव जालुना नी तल्लियाइनगानी निनुमरचुने आप्रेममूर्तिनिनुमरुव जालुना संदेह मेला संसयम देला प्रभु येसु गायमुलनु परिकिंचि छोडू गायाललो नी उरेलो ताकिंचि छोडू प्रभु येसु गायमुलनु परिकिंचि छोडू गायाललो नी उरेलो ताकिंचि छोडू चिंता बर्ड़नु आयना मी करको चिंती छोडू नडगरुका अमी चिंता यावत्तू आयना मीदा मेर्डी प्रभु परिकिंचि छोडू अंधु कोन निंता इवू प्रेमिंचिति वो देवा अंधु कोन दीनस्तुति पात्रा अलेलुये सैया अलेलुये सैया नी रूपमुनालो नी एर्मिंचि उन्नाव। नी पोलिकलो ने निवसिंपमन्नाव। नी वुनन्नो एन्नो कन्नाव। नी कुरकै नी कुरुपलो। आलेलूये सैया, आलेलूये सैया। नास्रमलु सहिंची नास्रयमैनाव। नाव्यदलु बरिंची नन्नादु कन्नाव। नी वुनन्नो एन्नु कन्नाव। नी कुरकै नी कुरुपलो। आलेलूये सैया, आलेलूये सैया। यंदु कोननन्निंता गानिव। प्रेमिंचिति वोदेवा, अंदु कोननादीनस्तुति पात्रा। हालेलुय ये सैया, हालेलुय ये सैया नीरूपमुनालो निर्मेंच युन्नावो नीपोलिकलो ने निवसिंपमन्नावो ये मियाद्भुता प्रेम संकल्पम् नेने मिचलिंतुनो हालेलुय ये सैया ये मियाद्भुता प्रेम संकल्पम् नेने मिचलिंतुनो हालेलुय ये सैया इंदुकोनननिंतगानिवू प्रेमिंचितिवोदेवा अंदुकोनादीनस्तुतिपात्रा अलेलुये सैया अलेलुये सैया चिन्ता बर्डन आयना मी करकु चिन्तिन चुच्छो नाडगनुका वी चिन्ता यावत्तु आयने मिदा वेयुडी because He cares for you. Cast all your burden on the Lord. प्राध्धन विनिडी पावनुडा प्राध्धनमाको नेर्पुमया प्राध्धन विनिडी पावनुडा प्राध्धनमाको नेर्पुमया स्रेस्टमैनम्हावमु गूर्ची सिष्य ब्रुंदमु कुनेर्पितिवी स्रेस्टमैनम्हावमु गूर्ची सिष्य ब्रुंदमु कुनेर्पितिवी परमुड निन्नू प्रणु तिन्चगनू परलोका प्राध्धन नेर्पुमया परम दीवुडावनि तिलिसी करमु लेत्ति जांट गमोच्षी सिरमुनु अंची सरिगनू वेडिन सुंकरी प्राध्धन नेर्पुमया सिरमुनु अंची सरिगनू वेडिन सुंकरी प्राध्धन नेर्पुमया प्राध्धन विनेडि पावनूडा प्राध्धनमा कुनेर्पुमया दिनमूलोन चेसिन सेवा दैवचित्तमु कुसरिपोवा दिनमु लोन चेसिन सेवा, दैवचित्तमु कुसरिपोवा, दीनुडवैयो अंटिग कोंडन, चेसिन प्राधननेर्पुमया, प्राधन विनेडी पावनुड़ा, प्राधनमाकु नेर्पुमया, शात्रु मूकनेनो चोट्टु कुनि, सिलुवा पैनने नुजाम्पगनो, शात्रु मूकनेनो चोट्टु कुनि, सिलुवा पैनने नुजाम्पगनो, शान्तमु तोनि शात्रु लब्रोवग, सलिपिन प्राधननेर्पुमया, प्राधन विनेडि पावनुडा, प्राधनमाकु नेर्पुमया, शिन्ता, आयना, मी करकु, शिन्ती चुच्च्चो नाडगनुका, में शिन्ता यावत्तु, आयना मेदा, मोपुडी, because He cares for you, cast all your burden on the Lord. प्राधनेर्फुमान, आद्पुतांकर्ण्सेइदि रुवेन, आतिसयमा युन्नय नढ़त्तिडुएन। आत्बुतंकल्ना सेधिरुएन। आतिसयमा युन्नय नढ़त्तिडुएन। नानुन्नै विट्टु विलगु वदिल्लै, नानुन्नै एंड्रों कैविडु वदिल्लै, नानुन्नै कान्गिन्र देवन, कन्मनी पोलुन्नै कापे, नानुन्नै कान्गिन्र देवन, कन्मनी पोलुन्नै कापे, नानुन्नै विट्टु विलगु वदिल्लै, नानुन्नै एंड्रों कैविडु वदिल्लै, नानुन्नै विट्टु विलगु वदिल्लै, नानुन्नै एंड्रों कैविडु वदिल्लै, नानुन्नै एंड्रों कन्वणि पोलुन्नै कापे, नानुन्नै कान्गिन्र देवन, कन्वणि पोलुन्नै कापे, तिगयादे कलंगादे मनमे, नानुन इडम इरुक्का भयमे, आद्बोतंगल नान सेइधिडुवें, आतिसयमा युन्नै नळत्तिडुवें, आद्बोतंगल नान सेइधिडुवें, नानुन्नै बिट्टु विलगु अधिल्लै, नानुन्नै एंडुँवें खैविडू दिल्लै, नानुन्नै कान्गिनर देवन, कन्मणि पोलुन्नै कापे, नानुन्नै कान्गिन्र देवन, कन्मणि पोलुन्नै कापेन, नानुन्नै विट्ट विलागु अधिल्लै, नानुन्नै एंड्रूं काईविडू अधिल्लै आयना, मेक वरकोशस चिंतिन्चच्च्च्च्च्चव नाडबनु का, मेक चिंता यावत्तु आयनि मीदा वेर्डी Because, He cares for you, cast all your burden on the Lord. चिंता, burden आयना मी करक्कु चिंती इंच चुच्छो नाडगानुका मी चिंता यावत्तु आयना में इधा वेड़ी Because He cares for you Cast all your burden on the Lord गाय पडिन समयाना मंचि समरयुनिला ना गायालुकडिगिन देवा आ कलैन वेड़लो आहारमिच्चि नन्नो पोषिंचि नावु देवा विडुवनो यडबाया ननिना नाये सैया दिनमल्लने पाडिना केर्थिंचिना नेरुणमोने तेर्च गलना कोनि आडि पाडिनी साक्षिगाने इललो जीविन्चना कोनि आडि पाडिनी साक्षिगाने इललो जीविन्चना ना बलहीन तयंदू ना सिलुवनु मोस्तू निन्नो पोलिनेनु नढच्चदन वेनु कुन्न विमरच्ची मुंदू नवाटिकै सहनमु तो परुगेत्दन उन्नत पिलुपुनकु कलगु बहुमानमो नेनु पोंदालनी दिनमेल्लने पाडिना किर्तिन्चिना नीरुणमो ने तीर्च गलना कौनी आडि पाडिनी साक्षिगाने इललो जीविन्चना कौनी आडि पाडिनी साक्षिगाने इललो जीविन्चना दिनमेल्लने पाडिना किर्तिन्चिना नीरुणमो ने तीर्च गलना कौनी आडि पाडिनी साक्षिगाने इललो जीविन्चना चिन्था केर आयना मी करकू चिन्थिन्चुचिवनाड़ कनका मी चिन्था यावत्तू आयना मी दावेर्डी because he cares for you, cast all your burden on the lord नडि पिन्चुनानावा नडि सांद्रमोन देवा नवजीवनमार्गमोना नाजन्मतरिम्पा नडि पिन्चुनानावा नाजीविततिरमोना नापजयाभारमोना नालि गिननाहरदयमोनो नडि पिन्चुमुलो तुनकु नायात्म विरभूया नादी इक्षफली इम्पा नानावलो कालिडुमा नासेवचे कोनुमा नडि पिन्चुनानावा रात्रंतयुस्रमपडिना रालेदु प्रभूजयमो रहदारुलुवदकिननो रादोयनो प्रतिफलमो रक्षिन्चुनी सिलुवा रमणीयलो तुललो रतनालनुवदकुटलो राजिल्लुन पडवा नडि पिन्चुनानावा आत्मार्पणचे यकए आसिंचितिनी चलिमी आहमुनु प्रेमिंचुचुने अरसिति प्रभुनी कलिमी आसा निरासाये आवे दने दुराये आध्यात्मि कले मिगनी अल्लाडे नवललो नडि पिन्चुनानावा प्रभु आक्यमु अदलितिनी राधिन्चुतमानितिनी प्रभु आक्यमु अदलितिनी प्रमाध्धमु मरचितिनी रापंचनटनललो रावेन्यतनु पुंदी पलहे नुडनै पुडू पाटिन्थुनी माटा नडि पिन्चुनानावा आत्मारपणचे यकये आसिन्चितिनी चलिमी अहमुनु प्रेमिन्चु चुने अरसिति प्रभुनी कलिमी आसा निरासाये आवे दने दुराये आध्यात्मी कले मिगनी अल्लाणे नवललू नडि पिन्चुनानावा लोतैन जलमुललो लोतुन विन बडु स्वरमा लो बडुटकु नेर्पिन्ची लोपम्बुलु सवरिंची लोनुन्नै उललो लोतैन नाव्रतुकु लोपिन्च नियार्पणगा लोके सचे युमया नडि पिन्चुनानावा प्रभुये सुने सेश्युडनै प्रभु प्रेमलो पादु कोने प्रकटिन्चुनुलो कमुलो परिशुद्धुनि प्रेमकधा परमात्म प्रोक्षणतो परिपूर्ण समर्पणतो प्राणंबुनु प्रभु कोरकु आनार्पणमु चेतु नडिपिन्चुनानावा चिंता बर्डन आयना मीकरकु चिंतिन्चुच्चु नडगनुका मीचंता यावत्तु आयनमेदा वेरुडी प्राणंबूर्ण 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 तोड़ अरूर्ण अरूर्ण प्राणंबूर्ण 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 an interviewer a journalist asks Mother Teresa Mother Teresa what do you think is the greatest sickness because you have been serving the sick the dying, the destitute for decades in your opinion what is the greatest sickness Mother Teresa shares her experience the greatest among all sicknesses is being unwanted being not loved by anyone being not cared by anyone being rejected by anyone being unwanted is the greatest of the sicknesses greatest of the pains greatest of the sorrows how many people we see all around us being unloved being not cared for being rejected being unloved being rejected being unwanted not wanted by anyone not loved by anyone no longer considered as useful to anyone is the greatest of the sicknesses it's not hunger if a person were to be hunger we will give a bowl of rice and the person eats and is satisfied and his hunger is quenched and he is satisfied but no amount of bread can satisfy the innermost longing for love this is the greatest sickness this is the greatest thing that is needed in this world the rich want to the lack they lack nothing yet many rich have a void in their heart being unloved I have so many riches I have so much wealth I sacrificed so much for so many I gave for so many so many of my valuable possessions yet I am unwanted yet I am unloved yet I am not cared for no one cares for me no one loves me no one wants me everyone is after my wealth everyone is after my riches everyone is after my position status is this not the plight of the rich how many rich are there how many millionaires are there how many millionaires are there among all the rich how many are loved as they are without expecting anything from them almost none this is what mother Teresa has said being unwanted being rejected being not loved by anyone is the greatest of the sicknesses and this void cannot be filled except by the love of Jesus Christ and we give this having nothing possessing everything we have nothing except Jesus so we possess everything that is needed to satisfy the innermost longings of any human being Jesus loves jesus cares for you as you are not considering your talents not considering your virtues not considering your sins not considering your flaws not considering your iniquities not considering your richness not considering your poverty Jesus loves as you are where can रहां के राध सुछाव, ग defending हैं जाक बाहा कृत, क्यों ऐस हको के्ά़ को अचार सा आडब के रेंश के रहें जाधान हैं ए रगेंट बड से रहां केंटे हैं this is no fairy tale these are not just mere words of the preacher if these were to be the words of the preacher they can be neglected they can be given a deaf ear they need not be considered the exemplary teacher of the bible Thomas A. Kempis in the book The Imitation of Christ writes do not consider who is speaking do not consider the credentials of the speaker rather consider what is being spoken what a wonderful advice the book of Thomas A. Kempis Imitation of Christ can only be compared to the book of Proverbs by the wisest of the kings King Solomon King Solomon has written many books King Solomon has written books on various topics biology geology and many other subjects though they do not find place in the holy bible the book of the book of Proverbs Ecclesiastes the preacher these books these books find place in the holy bible composed by the wisest of the kings as a father gives counseling to the son David gives Solomon gives wonderful counseling to his people to all the inhabitants of the earth the king that has reigned over Israel for 40 years has much to share much to give to the people under his rule the book of Proverbs is a rich source of wisdom likewise the book preacher is the rich source of wisdom these are the three books composed by Solomon Proverbs the song of songs the preacher ecclesiastes these are the three books composed by Solomon that found place in the holy bible among the 39 books of the old testament the three books namely the proverbs song of songs and ecclesiastes are composed authored by the wisest of the kings Solomon the lover of christ for the church is beautifully described in the book of the song of songs the book imitation of christ is comparable to the writings of Solomon much wisdom is present in the book the imitation of christ by thomas a campus in the book the writer states that do not focus on the speaker rather focus on what is spoken most of the time man's focus is on the virtues on the abilities on the credentials of the speaker rather than what is being spoken irrespective of the credentials of the author even read those books that are composed and compiled by authors of lower reputation do not select the books to be read based on the credentials and fame of the author even if the author were to be of no repute if something worthwhile is present in his writings grasp receive the message what a wonderful counseling in the book the imitation of Christ by Thomas A. Kempis care burden cast your burden on the Lord because he cares for you Jesus was rejected external appearances or deceptive Jesus is of no reputation Jesus is of no fame Jesus is no rich Jesus was not having kingly appearance Jesus is not born in the palace Jesus never lived a palatial life do not go by the fame of the speaker do not focus your attention on the credentials of the speaker external appearances might be deceptive Jesus has no attraction nothing appealing to be viewed in him after all 30 years of age does it count as wisdom in his 30s Jesus started royal priesthood that stood the test of time Peter writes regarding Jesus Jesus gets your burden cast your burden on Jesus regarding Jesus Peter is proclaiming the gospel to the Jews to the children of Jacob to the people of Israel cast your burden on Jesus because Jesus cares for you care burden being unloved being rejected being unwanted how many sorrowful stories are there in the lives of most of the Israelites many are single many are away from parents many are unmarried living singly loneliness void are you lonely are you rejected by your own dear ones no one to share the burden of your heart come to Jesus Christ because he longs for your fellowship he is willing to give fellowship to you he is able to satisfy your innermost longings do not go for temporal things I will have a pet of my own I will have domesticated pets and spend time with them and pass my time and get relief from my loneliness I will have my mobile phone I will have my laptop I will have my electronic gadgets I will have other past time activities I will have another recreation whatever may be your approach all will lead to vanity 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 only your heart's loneliness your heart's longing yourself being unwanted and rejected by anyone could only be satisfied when you come to the person Jesus Christ only and only if and only I believe if and only if I put my finger in the nail purse arm of Jesus Christ I believe otherwise I will not believe in the resurrection of Jesus Christ Tomah was disbelieving Jesus Christ is crucified dead and buried like any other human being Jesus Christ is no more that was the apprehension that was the disbelief of Thomas in spite of the very fact that Jesus Christ clearly told all his disciples regarding the resurrection resurrection is a fairy tale for inhabitants of earth who will believe that if a dead person will come back to life no one it was the same story with maria and martha having seen Jesus Christ so intimately so closely having observed the wonders miracles mighty deeds of Jesus Christ they have seen with their own eyes the marvelous and wonderful things that have that Jesus has performed in Bethany yet in the time of trouble in the time of calamity in the time of sorrow all faith vanished